जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, जिनके घर में बेटियां जन्म लेती हैं, बेटियों के शुभ कदम पड़ते ही उनके घर में खुशहाली आती है। जिस तरह बेटियों के बगैर घर का आंगन सूना होता है, उसी तरह बेटियों के बगैर ये समाज, ये सृष्टि की कल्पना भी अधूरी है। भाग्य लक्ष्मी के रूप में जन्मी बेटी हमें ममता, स्नेह, प्रेम की परिभाषा सिखाती हैं। अगर बेटी ना हो तो भाई बहन, पति पत्नी, माँ बेटा जैसे रिश्ते इस समाज में नहीं होंगे। अगर ये रिश्ते समाज में नहीं होंगे तो परिवार की कल्पना भी नहीं की जा सकती। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस महीने में जन्मी लड़कियां माता लक्ष्मी का स्वरूप मानी गई हैं। दोस्तों, पहला महीना आता है फरवरी का। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार फरवरी महीने में जन्म लेने वाली लड़कियां साक्षात माता लक्ष्मी का स्वरूप होती हैं, क्योंकि इस महीने में ग्रहों की चाल लड़कियों के जीवन में राजयोग का उदय लेकर आता है, जिससे कि ये लड़कियां बहुत ही भाग्यशाली बन जाती हैं और इनके जीवन में धन धान्य की कभी कोई कमी नहीं रहती। इसके अलावा जिस भी व्यक्ति का इनके साथ विवाह होता है, उस घर में इनका पैर पड़ते ही घर में सुख समृद्धि का वातावरण छा जाता है। दोस्तों, दूसरा महीना है अप्रैल का महीना। अंक शास्त्र के अनुसार अप्रैल महीने में जन्म लेने वाली लड़कियां सबसे ज़्यादा शुभ मानी गई हैं। इस महीने में जन्म लेने वाली लड़की लक्ष्मी का रूप मानी जाती है, क्योंकि इनकी कुंडली में ग्रहों की चाल इनके जीवन में भाग्य का उदय लेकर आती हैं। ये लड़कियां राजयोग में पैदा होती हैं और इनकी शादी जिस लड़के से होती है उसका भी किस्मत का द्वार उनके घर में पैर पड़ते ही खुल जाता है। दोस्तों, अगला है जून का महीना। जून के महीने में जन्मी लड़कियां भी किस्मत की बहुत धनी होती हैं और जिस घर में इनका जन्म होता है, माता लक्ष्मी की कृपा उस घर में हमेशा बनी रहती है। इसलिए इनके जन्म के साथ ही उस घर में धन दौलत की बढ़ोतरी होने लगती है। इस महीने में जन्म लेने वाली लड़कियां बहुत ही सुलझी और शांत स्वभाव की होती हैं। ये अपने जीवन में कामयाबी प्राप्त करने के लिए बहुत मेहनत करती हैं और इनको उसका अच्छा फल भी मिलता है। दोस्तों, अगला है सितंबर का महीना। अंक शास्त्र के अनुसार सितंबर महीने में जन्म लेने वाली लड़कियां माँ लक्ष्मी का ही रूप मानी गई हैं, जिसका कारण इनकी कुंडली में चंद्र, बुध और शुक्र तीनों का मिलान योग्य होता है, जिसकी वजह से इन्हें अपने जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। भाग्य से इन्हें सब कुछ हासिल होता है। इनका विवाह भी पैसे वाले लड़के से ही होता है। दोस्तों, साल भर के इन चार महीनों में जन्म लेने वाली लड़कियां माता लक्ष्मी का स्वरूप होती हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।